नमस्कार प्यारे बच्चों, तो हम लोगों ने acid base and salt की दो क्लासें की, जिसमें पहले में हमने जाना कि आखिरकार इसको पहचानते कैसे हैं, और दूसरे में हमने जाना कि आखिरकार ये कंसंट्रेशन और डाइल्यूशन, ठीक है, सैचुरेटेड और अनसैचुरेटेड क्या चीज होती है, हमने ये डिसाइड किया। चलिए तो आज हम शुरू करते हैं क्या भाई, आज हम शुरू करने जा रहे हैं, आज हम लोग शुरू करने जा रहे हैं ओनली एसिड, कि आखिरकार एसिड क्या क्या वर्क करता है। बच्चों हम लोग आज acid base and salt शुरू करने जा रहे हैं, ठीक है। तो चलिए, जिसमें हम लोग आज सबसे पहले एसिड कवर करेंगे पूरा, आज पूरा एसिड हम लोग हिंदी में अम्ल कवर कर लेंगे, ठीक है। तो बच्चों हम लोग सबसे पहले इसकी ना प्रॉपर्टीज जानेंगे। क्या जानेंगे? प्रॉपर्टीज। तो लिखेंगे प्रॉपर्टीज, प्रॉपर्टीज ऑफ एसिड, हिंदी में अम्लों के गुणधर्म, अम्लों के गुणधर्म, ठीक है। तो हाँ जी, एसिड की पहली प्रॉपर्टी क्या होती है? एसिड की पहली प्रॉपर्टी होती है बच्चों कि जितने भी चीजें स्वाद में खट्टे होते हैं वो सब के सब क्या होते हैं? एसिड होते हैं। मतलब स्वाद में खट्टे होते हैं, कौन होते हैं स्वाद में खट्टे? एसिड। यानी हिंदी इंग्लिश में लिखेंगे saucy in taste, saucy in taste. अच्छा, दूसरी पहचान, दूसरी प्रॉपर्टी क्या है एसिड की बच्चों? दूसरी प्रॉपर्टी आप बहुत अच्छे से जानते हो क्या, कि वो लोग ब्लू लिटमस पेपर को रेड में कन्वर्ट करते हैं। मतलब क्या, यह लिखेंगे अम्ल नीले लिटमस को लाल कर देते हैं, लाल कर देते हैं, ठीक है। Acid turns blue litmus, blue litmus into red, into red. ये प्रॉपर्टी हम पढ़ चुके हैं। Property number three, property number three क्या, कि एसिड सॉल्यूशन में, एसिडिक सॉल्यूशन में इलेक्ट्रिसिटी बड़े आराम से फ्लो कर जाती है। मतलब अगर जैसे हमें पता है भाई पानी का हाथ तो करंट लग जाता है, लग जाता है ना, इसी तरह अगर आप किसी एसिड के अंदर भी अगर करंट को मतलब फ्लो कराना चाहोगे तो बड़े आराम से एसिड के अंदर क्या होगा, करंट फ्लो हो जाएगा, ठीक है। तो कैसे लिखेंगे, अम्लीय विलयन में, अम्लीय विलयन में, अम्लीय विलयन में, एक मिनट, हाँ जी बच्चों, तो क्या था कि अम्लीय विलयन में विद्युत प्रवाह होती है, प्रवाह प्रवाह होती है, ठीक है। मतलब क्या, acid solution, acid solution flows electricity, flows या कंडक्ट्स, ऐसे लिखेंगे, कंडक्ट्स इलेक्ट्रिसिटी, ठीक है, इलेक्ट्रिसिटी। कोई दिक्कत? तो देखो ये तीन प्रॉपर्टी तो हो गई पढ़ने वाली, तीन प्रॉपर्टी तो क्या हो गई पढ़ने वाली। लेकिन बच्चों अब मैं जो आपको फोर्थ प्रॉपर्टी लिखवाने जा रहा हूं ना, यहां से सारे समझने वाली कैटेगरी शुरू होती है। आपको यहां से सारी चीजें समझ समझ के आगे बढ़ना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए जैसे फोर्थ है, फोर्थ करते हैं। हाँ जी, यहां तक क्या थी प्रॉपर्टी पढ़ने वाली, इसमें समझने लायक कुछ भी नहीं था। हाँ भाई स्वाद में खट्टे होते तो क्या समझाऊंगा भाई, खट्टे होते तो होते हैं, वही एसिड होगा, जैसे नींबू हो गया भाई, कच्चा आम हो गया, ठीक है, और भी कुछ भी ले लो, जितनी भी चीजें खट्टी होंगी वो एसिडिक होगा, ठीक है भाई। एसिड ब्लू लिटमस को रेड में कर देता है, ये पहले ही समझा चुका हूं। एसिड में इलेक्ट्रिसिटी फ्लो करता है, तो भाई इसमें समझाने वाली कोई बात नहीं है, इलेक्ट्रिसिटी लगा के देखो फ्लो हो जाएगा, आपको पता चल जाएगा, ठीक है। फोर्थ प्रॉपर्टी, हाँ यहां से प्रैक्टिकल शुरू होते हैं, यहां से प्रैक्टिकल शुरू होते हैं। क्या शुरू होते हैं प्रैक्टिकल? कि बच्चों जितने भी एसिड होते हैं, जितने भी एसिड होते हैं वो मेटल के साथ रिएक्शन करके हाइड्रोजन गैस निकालते हैं। समझ रहे हो मेरी बात को? मतलब क्या, यहां लिखेंगे अम्ल, अम्ल धातु के साथ अभिक्रिया करके, अभिक्रिया करके क्या निकालते हैं भाई? हाइड्रोजन गैस निकालते हैं, हाइड्रोजन गैस निकालते हैं, हाइड्रोजन गैस निकालते हैं, ठीक है। Acid, acid reacts with metal, reacts with metal and produce, and produce क्या भाई, and produce hydrogen gas, and produce hydrogen gas. कैसे होता है ये भी देखो। सभी बच्चों ने डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन तो बहुत अच्छे से पढ़ ली है, तो बस उसी रिएक्शन को यहां पे कॉपी करना है। जैसे अरे मैग्नीशियम होता है, होता है, कौन होता है? मैग्नीशियम एक मेटल होता है। मैग्नीशियम कौन होता है? एक मेटल होता है। और प्लस में H C L, H C L क्या होता है? एक एसिड होता है। मैंने आपको स्ट्रॉन्ग एसिड वीक एसिड में ये लिखवा रखा है कि भाई magnesium plus H C L, H C L कौन होता है? एक एसिड। हाँ जी, अब आपने डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन में क्या सीखा है कि हाइड्रोजन ज्यादा ताकतवर है, ये सॉरी मैग्नीशियम ज्यादा ताकतवर है, हाइड्रोजन कम ताकतवर है। अगर किसी बच्चे को ये चीज नहीं आ रही है तो भाई इसके लिए आप जिम्मेदार हो खुद। क्यों? क्योंकि आप लोगों ने डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन अभी तक रिवाइज नहीं की होगी। तो जाके फटाफट पहले डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन रिवाइज करो और फिर ये देखना। एक बच्चे ने मेरे को इसका डाउट भेजा था, एक लड़के ने मुझे इसका डाउट भेज दिया और कह रहे हैं कि भैया मेरे से नहीं हो रहा। तो भाई नहीं हो रहा ना, तो इसके अंदर इसका मतलब कमी आप में है। क्यों? क्योंकि भाई आपने वो वीडियो देखी ही नहीं, सबसे बड़ी बात। अगर देखी होती तो ये सारी रिएक्शन मैंने उसमें करवा रखी है, ठीक है। तो एक ही चीज को, छोटी सी चीज को दस बार कवर नहीं किया जा सकता, क्योंकि ना आपके पास टाइम है ना मेरे पास, ठीक है। तो आप पहले ना वीडियो देखा करो, वीडियो देखते नहीं हो और सीधा क्वेश्चन सामने रख देते हो। तो आज देख लो इसको, अगर किसी बच्चे को लग रहा है कि ये ज्यादा ताकतवर कैसा है तो भाई डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन देखे, ठीक है, फर्स्ट चैप्टर में कराया है। तो भाई मैग्नीशियम ज्यादा ताकतवर है, इसकी जगह पे आ जाएगा, और हाइड्रोजन कमजोर है, यहां से हट जाएगा। तो मैं Mg का होता है प्लस टू, Cl का होता है माइनस वन, तो MgCl2, H बाहर निकल गया H2, ठीक है। ये डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन में सारी करवाई हुई है। तो देखो कौन सी गैस निकली, हाइड्रोजन गैस। कौन सी गैस निकली, हाइड्रोजन गैस, ठीक है जी। और ये क्या बना, मैग्नीशियम क्लोराइड। क्या बना, मैग्नीशियम क्लोराइड, ठीक है। और एक एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे मान लो मैंने ये ले लिया Zn प्लस में H2SO4, तो इसके लिए भी क्या करोगे, अरे आपको अच्छे से पता है डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, विस्थापन अभिक्रिया। भाई Zn ज्यादा ताकतवर है, हाइड्रोजन को हटा देगा और हाइड्रोजन हट जाएगा। Zn का प्लस टू, Zn का प्लस टू, SO4 का माइनस टू, कैंसिल आउट, क्या बन जाएगा ये ZnSO4, और बाहर क्या निकलेगा H2। पता है ना क्यों, क्योंकि जब तक H के नीचे 2 नहीं होगा वो गैस के फॉर्म में नहीं आएगा। तो हमने क्या सीखा कि जितने भी एसिड होते हैं वो मेटल के साथ रिएक्शन करके कौन सी गैस निकालते हैं, हाइड्रोजन गैस निकालते हैं। ध्यान से सुनना फिर से, acid reacts with metal and produce hydrogen gas. अम्ल धातु के साथ अभिक्रिया करके हाइड्रोजन गैस निकालते हैं। तो ये दो एग्जाम्पल लिखवाए हैं, लेकिन इसी के साथ साथ मैंने फर्स्ट चैप्टर में तकरीबन पांच छह एग्जाम्पल आपको लिखवा दिए हैं। तो बस आपको ये ध्यान रखना है कि जब भी कोई मेटल किसी एसिड के साथ रिएक्शन करेगा तो वो सॉल्ट और साथ में गैस कौन सी निकालेगा, हाइड्रोजन, ठीक है। जल्दी से वीडियो पॉज कीजिए, नोट कीजिए, फिर आगे बढ़ता हूं, ठीक है। वीडियो पॉज कर लो। चलो अब आप सभी ने वीडियो पॉज करके नोट कर लिया होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। किसी को एक आधे एग्जाम्पल और चाहिए? चलो एक एग्जाम्पल और बता देता हूं मैं, एक एग्जाम्पल और लिख लो लगे हाथ, बाद में कहोगे ये वाला नहीं आया, ये वाला कर देख लो। Al प्लस में H2SO4 ये है, तो भाई Al ज्यादा ताकतवर है, H को हटाएगा, H को यहां से निकालना है, ठीक है। तो Al का charge plus three, SO4 का चार्ज माइनस टू, दो इसके नीचे तीन इसके नीचे, क्या बन गया Al2SO4 थ्राइस, और गैस कौन सी बाहर निकलेगी, H2। ये एक और कर लो, ये रिएक्शन और कर लो, ये भी इंपॉर्टेंट है। वीडियो पॉज करके नोट कर लो। कर ली? तो क्या देखा हमने कि अम्ल धातु के साथ अभिक्रिया करके हाइड्रोजन गैस निकालता है और acid reacts with metal and produce hydrogen gas. चलिए तो अब पढ़ेंगे हम प्रॉपर्टी नंबर पांच। प्रॉपर्टी नंबर पांच, भाई चार प्रॉपर्टी पढ़ ली, ठीक है। अब प्रॉपर्टी नंबर पांच पढ़ते हैं, फिर एसिड खत्म करने के, के लिए आगे बढ़ेंगे। प्रॉपर्टी नंबर पांच है भाई, हाँ जी, प्रॉपर्टी नंबर पांच है अम्ल धातु कार्बोनेटों, अम्ल धातु कार्बोनेटों, कार्बोनेटों के साथ अभिक्रिया करके, के साथ अभिक्रिया करके CO2 gas निकालता है, CO2 gas निकालता है। ध्यान दीजिए क्या है इंग्लिश वाले, acid reacts with metal carbonate and produce CO2 gas. देखो क्या बोला उसने, देखो जब मेटल, जब एसिड मेटल के साथ रिएक्शन करता है तो हाइड्रोजन गैस, लेकिन जब एसिड मेटल कार्बोनेट के साथ रिएक्शन करता है, जब एसिड, जब एसिड मेटल कार्बोनेट के साथ रिएक्शन करता है तो वहां पे गैस कौन सी निकल रही है, CO2। और इससे पहले वाले में क्या सिखाया था मैंने कि जब मेटल किसके साथ रिएक्शन करेगा, एसिड के साथ, ठीक है भाई। यहां पे देख लो, यहां पे मेटल कार्बोनेट है और एसिड है तो CO2, और इससे पहले वाले में कार्बोनेट नहीं था, सिर्फ कौन था, मेटल। मेटल और एसिड होगा तो कौन सी गैस, हाइड्रोजन, और कार्बोनेट लग गया तो क्या आ जाएगा, CO2। बस इतना सा ही फर्क है। तो जरा एक एग्जांपल समझो, एक एग्जांपल समझो, जैसे मैं एक एग्जांपल समझाता हूं। Na2CO3, Na2CO3 plus और क्या है, HCl। तो देखो इसका नाम क्या है, इसका नाम है सोडियम कार्बोनेट, हिंदी में भी यही है, हिंदी में भी यही है। और इसका तो पता ही है हाइड्रोजन क्लोराइड, हाइड्रोजन या सॉरी या ऐसा लिख सकते हो हाइड्रोक्लोरिक, सबसे अच्छा नाम यही है हाइड्रोक्लोरिक, ठीक है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड, हिंदी में हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, ठीक है भाई। अच्छा अब सुनो जरा, अब क्या किया हमने भाई, इसकी रिएक्शन करवाई, मतलब क्या, देखो सोडियम कार्बोनेट कौन है, एक मेटल कार्बोनेट है, ठीक है। अरे मेटल का नाम तो कुछ भी हो सकता है, सोडियम, मैग्नीशियम वगैरह कुछ भी, जो यहां पर होगा वही इसका नाम होगा। और कार्बोनेट किससे पहचानते हैं हम, CO3 से, जिसके भी लास्ट में CO3 होता है वो कार्बोनेट होता है। ये बात हम फर्स्ट चैप्टर में पढ़ चुके हैं। तो सोडियम कार्बोनेट की रिएक्शन किसके साथ कराई जा रही है, एसिड के साथ कराई जा रही है। मेटल कार्बोनेट की रिएक्शन किसके साथ कराई जा रही है, एसिड के साथ। कौन सा मेटल कार्बोनेट है हमारे पास, सोडियम कार्बोनेट है हमारे पास। रिएक्शन किससे कराई, हाइड्रोक्लोरिक एसिड से कराई। जैसे ही रिएक्शन करवा दिए, जैसे ही हमने रिएक्शन करवाया, तो बस रिएक्शन करवाते ही यहां पर क्या आएगा, जल्दी बता दो मुझे, यहां पर क्या आएगा। तो बच्चों एक बात ध्यान रखना, अब इस तरीके से अगर हम समझेंगे कि क्या आएगा तब तो हो गया काम। तो इसलिए आपको एक फैक्ट बता देता हूं मैं, क्या फैक्ट है कि जब भी कार्बोनेट, मेरी बात ध्यान से सुनना, जब भी कार्बोनेट रिएक्शन कर रहा होगा किसी एसिड से या किसी भी हाइड्रोजन वाले प्रोडक्ट से, मेरी बात को ध्यान से सुनना, जब भी कोई कार्बोनेट किसी एसिड से रिएक्शन करे या किसी भी हाइड्रोजन वाले प्रोडक्ट से करे, हाइड्रोजन मतलब क्या, वहाँ पे हाइड्रोजन होना चाहिए, जरूरी नहीं एसिड, एसिड के अलावा कोई भी प्रोडक्ट हो, बस हाइड्रोजन दिख जाए। क्या दिख जाए? हाइड्रोजन। तो दो चीजें तो आँख बंद करके आप बना दो, दो चीजें तो आप आँख बंद करके बना दो। क्या? पहली चीज CO2 और दूसरी चीज H2O। क्यों? CO2 कहाँ से निकलेगा? इस CO3 में से, और H2O कहाँ से निकलेगा? इसका एक O तो बच जाएगा और साथ में H, तो H और O क्या बन जाएँगे? H2O। ध्यान से सुनना फिर से, CO3 का CO2 निकाल दो और ये H और ये O का क्या बना दोगे? H2O, क्योंकि चार्जेस पता ही है आपको, H का प्लस वन, टू का माइनस टू, हो गया H2O। ठीक है, तो बच्चों ध्यान रखना कि जब भी कार्बोनेट किसी एसिड से या किसी भी हाइड्रोजन प्रोडक्ट से रिएक्शन करे तो दो चीज बिल्कुल फिक्स कर दो, CO2 और H2O। अब कौन कौन बच गया? Na बच गया और कौन बच गया? Cl। तो NaCl को आप बचपन से जानते हो, प्लस वन माइनस वन बना NaCl। तो देखो कितना आसान है। ठीक है, एक रिएक्शन और लेते हैं, जैसे NaHCO3 plus में H2SO4। तो देखो अब कहोगे कि भैया ये तो सोडियम कार्बोनेट है, तो ये कौन है? इसका नाम है सोडियम बाइकार्बोनेट। सोडियम बाइकार्बोनेट। एक नाम और है इसका, इसका एक नाम और है sodium hydrogen carbonate. Sodium hydrogen carbonate एक नाम और है इसका, लेकिन वो मैं बाद में बताऊँगा, बाद में कब, जब सॉल्ट पढ़ाएँगे। ठीक है, और ये कौन है? Sulphuric acid. कौन है? Sulphuric acid. ठीक है, ये सॉल्ट के चैप्टर में इसके और भी नाम बताऊँगा मैं आपको, बहुत सारे नाम बताऊँगा इनके, दो दो तीन तीन नाम होते हैं सबके। ठीक है, तो हाँ भाई, तो इसका क्या नाम है? एक नाम है सोडियम बाइकार्बोनेट और दूसरा नाम है इसका सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट। कोई सा भी नाम ले लो, दोनों सही है। ठीक है, और ये क्या है आपका? सल्फ्यूरिक एसिड। ये आपका क्या है? Sulphuric acid. हाँ जी बच्चों, तो फिर क्या बता रहा था मैं कि भाई सोडियम बाइकार्बोनेट और दूसरा नाम सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, और इसका नाम क्या है? Sulphuric acid. ये सब नाम हमने फर्स्ट चैप्टर में पढ़ लिए हैं। ठीक है, अच्छा अब देखो फटाफट मैंने क्या बताया था कि अगर आपको कार्बोनेट दिख जाए या एसिड दिख जाए, क्या दिख जाए? कार्बोनेट और एसिड, या कोई हाइड्रोजन वाला प्रोडक्ट या कोई हाइड्रोजन वाला उत्पाद। ठीक है जी, तो देखो कार्बोनेट भी है, हाइड्रोजन भी है, तो जब ये दोनों चीजें मेरे को दिख गई रिएक्शन में, तो दो चीजें तो मैं बिल्कुल बिना सोचे समझे लिख दूँगा। कौन कौन सी? एक तो CO2 और दूसरी H2O, हाँ कि ना?
बच्चों ये दो चीजें तो फिक्स हैं, अगर कार्बोनेट दिख जाए, एसिड दिख जाए, दोनों चीजें बे-, बेधड़क लिख दो, आपको कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अच्छा, अब ये भी निकल गया और क्या निकल गया, CO3 भी निकल गया और H2O भी निकल गया, तो बचा क्या? तो बच्चों देखो क्या बचा, मैं बता दूं आपको, बचा Na और SO4। अब कुछ बच्चे बोल रहे होंगे भैया गलत बता दिया आपने, हाँ जी, कि यहां से H भी निकाल दिया आपने, यहां से H भी निकाल दिया, तो दो H और एक H तो तीन H हो गया, ठीक है, और यहाँ पे CO3 निकाल दिया आपने, तो कैसे, ये तो बहुत बड़ा कॉम्प्लिकेटेड हो गया। तो बच्चों बेफिक्र रहो, ये जो दो है मैंने कितनी बार बता दिया आपको कि भाई H का चार्ज होता है वन, H का चार्ज कितना होता है वन, तो हमें यहां पर एक H हो, दो H हो, तीन H हो, दस H हो, हमें कोई लेना देना नहीं है। H का चार्ज क्या होता है हमें उससे लेना देना है। तो H का चार्ज कितना होता है एक, और O का चार्ज कितना होता है दो, तो बस वो एक्सचेंज करके बन गया H2O। अब बाकी क्या बचा, CO3 का एक O निकल गया तो CO2, ठीक है। अब कौन बच गया, Na और कौन बच गया SO4। तो Na का चार्ज होता है प्लस वन, SO4 का चार्ज होता है माइनस टू, दो इसके नीचे एक इसके नीचे, तो Na2SO4, बस इतना सा करना था हमें, ठीक है। तो बस बच्चों एक बार देखना है थोड़ा सा और समझ में आ जाएगा। तो मैंने क्या सिखाया आपको कि अगर आपको कार्बोनेट और हाइड्रोजन दिख जाए रिएक्शन करते हुए, तो दो चीजें तो बिना सोचे समझे लिख दो बेधड़क। उसके बाद आपको क्या देखना है, क्या बच गया, जो बच गया उनको आपस में चार्ज के साथ एक्सचेंज कर दो। जो बच गया उसमें क्या करना है आपको, चार्ज के साथ एक्सचेंज करना है और आपका रिजल्ट आपके सामने। चलो जल्दी से इसको नोट करो फटाफट, चलो फटाफट वीडियो पॉज करो और नोट करो। चलो आप लोगों ने वीडियो पॉज करके नोट कर लिया होगा, ठीक है। अब मैं आगे बढ़ता हूं। आगे है हमारी प्रॉपर्टी नंबर, प्रॉपर्टी नंबर कौन सा है भाई, सिक्स, प्रॉपर्टी नंबर सिक्स, सिक्स से पहले सेवन कराऊंगा, ठीक है। चलो सिक्स बता देता हूं, लेकिन करना तो उसे हमें बेस में ही है। बच्चों पता बात क्या है, अभी तक आप लोगों ने जितनी भी साइंस पढ़ी है, जितनी भी मैथ्स पढ़ी है ना, आप लोगों ने आज तक जो भी चीज पढ़ी वो सीक्वेंस वाइज नहीं पढ़ी है। बस क्या है भाई, एनसीईआरटी बुक है हमारे पास, हमने उसे खींच दिया, हाँ जी फटाफट उसको पढ़ के खत्म कर दो। बच्चों साइंस का मतलब मैं आपको एक क्लियर बात बता दूं, साइंस का मतलब ये नहीं है कि आप सिर्फ बुक रीड कर लो और आपको साइंस आ गई, कभी नहीं आएगी जिंदगी में भी, इस बात की गारंटी दे सकता हूं मैं आपको, ठीक है। बच्चों के नंबर आ रहे हैं स्कूलों में, ठीक है। देखो कुछ बच्चे होते हैं भाई जो इंटेलिजेंट वाक्य में होते हैं, तो वो बच्चे बड़ी ईमानदारी के साथ करते हैं, लेकिन कुछ बच्चे होते हैं वो तेजी दिखाते हैं। आप समझ सकते हो कि मैं तेजी से क्या कहना चाह रहा हूं, लेकिन बच्चों उस नंबर का कोई फायदा नहीं है। और कुछ बच्चे ऐसे होते हैं पढ़ते भी हैं लेकिन थोड़ा बहुत वो भाई इधर उधर से, अरे ये वाला आता है क्या, ये वाला आता है क्या, इस तरीके से। तो मैं आपको ऐसे किसी भी सिचुएशन में नहीं फंसाना चाहता, ठीक है, कि कल को आप आगे जाके आपको पूछना पड़ जाए कि हाँ भाई ये वाला क्वेश्चन कैसे है, ये वाला क्वेश्चन कैसे है, नहीं भाई एक बार में सीखो और तसल्ली से सीखो, बिल्कुल आराम आराम से सीखो। देखो मैं भगा तो किसी भी टॉपिक को नहीं रहा, अगर हमको भगाना होता तो अब तक आपके दो तीन चैप्टर खत्म कर दिए होते मैंने, ठीक है। क्योंकि बच्चों आपको एनसीईआरटी के साथ साथ थोड़ा सा एडवांस लेवल का सीखना ही पड़ेगा, क्योंकि अगर आप पिछले चार पांच साल के पेपर, मैं आपको इतना बताता हूं, 2016 से ज्यादा दूर की भी बात नहीं कर रहे हम, पिछले साल चार साल के पेपर आप उठा के देख लो 2016 तक के, 2016, 17, 18, 19, 20 का तो अभी हुआ ही है, ठीक है, 20 वाला तो चलो फिर भी ठीक था, आसान था, लेकिन 19 तक के आप पेपर उठा के देख लो, आपको ना मतलब एक अलग ही लेवल दिखेगा। क्योंकि साइंस का पेपर बच्चे, मैं देखता हूं क्या कि यहाँ पे बच्चों को पढ़ा दिया, अब बच्चे अपने बड़े जोश में कि हाँ ये कर लेंगे वो कर लेंगे, लेकिन भाई इसके साथ साथ रिवीजन एक बहुत बड़ी चीज है, रिवीजन बहुत अच्छे से होनी चाहिए आपकी, ठीक है। और प्लस उसके बाद आप लोगों की प्रैक्टिस, आपके एनसीईआरटी के क्वेश्चंस, थोड़े से एक्स्ट्रा क्वेश्चंस, वो सब होने चाहिए, क्योंकि जब तक आप लोग वो नहीं करोगे ना तो साइंस में आप लोग कभी ये नहीं पता लगा सकते कि हाँ जी क्वेश्चन किस लेवल पे जा रहा है और क्या, आ, क्या पूछा जा रहा है। तो इसके लिए हमें सबसे पहले लैंग्वेज पकड़नी पड़ेगी, और लैंग्वेज से पहले हमें टॉपिक के बारे में ज्ञान होना पड़ेगा कि भाई ये हमारे पास टॉपिक है और इसको हमें किस तरीके से आगे बढ़ाना है। तो सबसे पहले आप लोग एक एक टॉपिक को अच्छे से रिवाइज करते हुए चलिए, ठीक है। अब आप देख रहे हो ना कि जो मैंने फर्स्ट चैप्टर में पढ़ा है वही आपको सेकंड चैप्टर में पढ़ना पड़ रहा है, और मैं आपको इस बात की गारंटी दे रहा हूं वही सेम चीज मैं आपको थर्ड चैप्टर में भी पढ़ाऊंगा, ठीक है। फिर जब आपको मैं सिक्स्थ चैप्टर पढ़ाऊंगा बायोलॉजी का, तो सिक्स्थ चैप्टर में जो पढ़ोगे वही चीज आप थोड़ा बहुत सेवन चैप्टर में पढ़ोगे, ठीक है। तो हर चैप्टर ना एक दूसरे से लिंक है, अगर आप वो लिंक वाइज नहीं करोगे, सीक्वेंस में नहीं करोगे, तो आपको कोई ना कोई मुसीबत आना शुरू हो जाएगी, ठीक है। और हमें पता है, देखो भाई मेरे को आठ नौ साल हो गए टीचिंग करते हुए, तो मेरे को एक एक पॉइंट पता है कि भाई किस चीज को कहां पे पढ़ाया जाएगा, तो आपको बड़े आराम से समझ में आएगा और आपके लिए वो आगे जाके बहुत हेल्पफुल होगा। लेकिन अगर आप ऐसे इन सीक्वेंस, यानी कि अलग अलग, कभी यहाँ कभी वहां, कभी ऐसे कभी वैसे, तोड़ तोड़ के पढ़ रहे हो, रिवीजन नहीं कर रहे हो, तो बच्चों दिक्कत आपको ही उठानी पड़ेगी। तो बेटर आइडिया है कि आप फटाफट इसको आगे बढ़ाएं, ठीक है। चलिए तो हम अब एक प्रॉपर्टी पढ़ लेते हैं, पहले सिक्स्थ पढ़ लेते हैं। चलो सिक्स्थ प्रॉपर्टी पढ़ लेते हैं। क्या है सिक्स्थ प्रॉपर्टी? कि अम्ल क्षारकों के साथ अभिक्रिया करके लवण और जल बनाते हैं। अम्ल क्षारकों के साथ अभिक्रिया करके लवण और लवण और जल बनाते हैं।
ठीक है, इंग्लिश वाले, acid reacts reacts with base and produce salt and water, salt and water, salt and water. तो बहुत सिंपल है। तो बच्चों देखो इसने क्या बोला कि एसिड ना, acid base के साथ रिएक्शन करके सॉल्ट और वाटर बनाता है। Acid base के साथ रिएक्शन करके सॉल्ट और वाटर बनाता है। लेकिन इस बात के बच्चों मैं आपके साथ गारंटी ले सकता हूं कि अभी तो बस मैं आपको एक एग्जांपल देके समझाऊंगा ताकि आपको ये टॉपिक क्लियर हो जाए, लेकिन इसके बाद आपको एक बड़ा बेहतरीन भयंकर लेवल का टॉपिक समझाऊंगा और इस बात की गारंटी लेता हूं कोई नहीं बताएगा आपको, ठीक है। वो सारे सीक्वेंस में आपको बता दूंगा कि कब क्या हो सकता है, ठीक है। इस टॉपिक में तो बस आपको इतना बताया गया वाटर बनता है, ठीक है, लेकिन अगर मैं चाहूं तो दो मिनट में क्वेश्चन में फंसा दूं आपको, ठीक है। तो उस तरह से हम एक लेवल आगे की थिंकिंग लेके चलेंगे कि अगर हमें सीबीएसई के अंदर कोई तगड़ा सा क्वेश्चन दे दे, फंसा के क्वेश्चन दे दे, तो तुरंत आपका दिमाग रिकॉल कर जाए कि हाँ भाई सर ने हमें पढ़ाया था, ठीक है। तो लो जी फटाफट कर लेंगे। लेकिन अभी तो फिलहाल मैं इसको समझाने के लिए एक इक्वेशन करके दिखा रहा हूं, लेकिन इसके बाद मैं आप लोगों को एक और भी टॉपिक करवाऊंगा जिसमें आप लोगों को इसे और भी डिटेल में लेके जाऊंगा। हाँ, तो एक रिएक्शन दिखा देता हूं मैं ताकि आपको एटलीस्ट ये समझ में आ जाए कि बोलना क्या चाहता है, ठीक है। चलो तो भाई एसिड की रिएक्शन करानी है। लो जी एसिड क्या ले लिया हमने, HCl। अच्छा किसके साथ रिएक्शन करानी है भाई, बेस के साथ करानी है, क्षारक के साथ करानी है। बेस मान लो मैंने ले लिया NaOH, क्या ले लिया, NaOH। देखो वैसे तो मैंने आपको बताया नहीं है कि बेस होता क्या है, ठीक है, और मैं समझ सकता हूं कि आप लोगों को हो सकता है थोड़ी कंफ्यूजन भी हो, लेकिन आप बेफिक्र रहो, मैं जब तक बेस नहीं कराऊंगा ना तब तक मैं आपको कंफ्यूजन पैदा नहीं करने दूंगा। तो बस अभी तो फिलहाल आप इतना पता कर लो कि एक बेस है, ठीक है। ये बेस कैसे बना वो सारी डिटेल हम बेस के टॉपिक में पढ़ेंगे, ठीक है। ये HCl है आपका, इसका नाम है, अभी बता दिया था हाइड्रोक्लोरिक एसिड। ये NaOH है, इसका नाम है सोडियम हाइड्रोक्साइड। क्या नाम है, सोडियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है। अब देखो इसकी रिएक्शन करा दो तो आपको तो पता ही है डिस्प्लेस, वो डबल डिस्प्लेसमेंट जैसा, पहला प्लस दूसरा माइनस, पहला प्लस दूसरा माइनस। तो भाई इसका प्लस इसका माइनस, इसका प्लस इसका माइनस, तो Na को Cl के साथ करेंगे तो NaCl ही बनेगा, और H को OH के साथ करोगे HOH तो क्या बन जाएगा, H2O। ये भी हम कहां पढ़ चुके हैं, फर्स्ट चैप्टर में। तो जरा देखो क्या था भाई, एसिड रिएक्ट विद बेस। लो जी एसिड रिएक्ट विद बेस क्या बनेगा, सॉल्ट। ये है कि नहीं सॉल्ट, जल्दी बोलो कौन सा सॉल्ट है ये, सोडियम क्लोराइड।
सोडियम क्लोराइड, हिंदी में भी यही नाम है। हाँ भाई, और क्या बनेगा? वाटर। ये है कि नहीं वाटर? जल्दी बोल दो, है कि नहीं वाटर? तो बस भाई आपको क्या समझना था कि जितने भी एसिड होते हैं वो बेस के साथ रिएक्शन करके सॉल्ट और वाटर बनाते हैं। क्या बनाते हैं? सॉल्ट और वाटर बनाते हैं, ठीक है। अब इसी को डिटेल एक्सप्लेन तब करूँगा मैं जब आपको बेस पढ़ा दूँगा। क्यों? क्योंकि बेस में दोबारा ये टॉपिक आपका रिवाइज होएगा। बेस में क्या होगा? दोबारा ये टॉपिक रिवाइज होगा। चाहो तो एक रिएक्शन और बता देता हूँ। जैसे मान लो ले लिया हमने एच टू एस ओ फोर और बेस ले लेता हूँ मैं के ओ एच। तो एच टू एस ओ फोर को तो जानते ही हो, सल्फ्यूरिक एसिड। के ओ एच को कहते हैं पोटेशियम हाइड्रोक्साइड। क्या कहते हैं? पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है। अब जरा रिएक्शन करो तो ये पहला प्लस दूसरा माइनस, पहला प्लस दूसरा माइनस, इसका प्लस इसका माइनस, इसका प्लस इसका माइनस, के का प्लस वन, एसओ फोर का माइनस टू, दो इसके नीचे एक इसके नीचे, के टू एसओ फोर और एच ओ एच क्या बनेगा? एच टू ओ। अब ये मत बोलना कि भैया एच के नीचे टू है और एक, तो एच तो तीन हो गया। तो मैंने क्या समझा है, एच दो हो, तीन हो, दस हो, पचास हो, आपको उसके चार्ज से मतलब है। क्या मतलब है? चार्ज से मतलब है। तो ठीक है, क्लियर हो गया। तो ये क्या बन गया आपका? पोटेशियम सल्फेट। क्या बन गया? पोटेशियम सल्फेट। ये एक सॉल्ट होता है। क्या होता है? सॉल्ट होता है। और क्या बन गया साथ में? वाटर। तो हमने क्या सीखा कि एसिड बेस के साथ रिएक्शन करके क्या बनाता है? सॉल्ट और वाटर बनाता है। क्या बनाता है? सॉल्ट और वाटर बनाता है। कोई दिक्कत? फटाफट वीडियो पॉज करो, नोट करो, आगे बढ़ते हैं। आप ये देख लो, मैंने आपको इतना तो बता दिया कि जो हमने फर्स्ट चैप्टर में किया है ना, वो सारे काम हमें अब ऑलमोस्ट सारे चैप्टरों में करना है। मतलब सेकंड में भी करना पड़ेगा, थर्ड में भी करना पड़ेगा। तो फर्स्ट चैप्टर को बहुत अच्छे से करो क्योंकि वो आपका बेसिक है और वही बेसिक आपके दोनों तीनों चैप्टरों में काम आएगा। तो फटाफट वीडियो पॉज करो और नोट करो। चलो, अब आपने वीडियो पॉज कर ली होगी, नोट कर लिया होगा, ठीक है। तो इसी के साथ अब हम प्रॉपर्टी नंबर सात पे आते हैं, ठीक है। प्रॉपर्टी नंबर सेवन, ठीक, प्रॉपर्टी नंबर सेवन, हाँ जी, प्रॉपर्टी नंबर सेवन में क्या आएगा वो आपका बताता हूँ मैं आपको। प्रॉपर्टी नंबर सेवन है आपका कि अम्ल धातु ऑक्साइडों के साथ क्रिया करके लवण और जल बनाते हैं। अम्ल धातु ऑक्साइड ऑक्साइड के साथ अभिक्रिया करके अभिक्रिया करके लवण और जल बनाते हैं, लवण और जल बनाते हैं, ठीक है। इंग्लिश में acid reacts with metal oxide and produce salt and water, salt and water. तो भाई एसिड जो है वो मेटल ऑक्साइड के साथ, देखो एसिड एक अलग चीज है, आपको अच्छे से पता है, और मेटल ऑक्साइड एक अलग चीज है। इससे पहले क्या था? मेटल। हाँ भाई, एसिड की जब मेटल से रिएक्शन करवाई थी तो क्या निकला था? Hydrogen gas. याद करो, देखो सीक्वेंस याद करा रहा हूं मैं आपको। फोर्थ प्रॉपर्टी, एसिड की रिएक्शन जब मेटल से कराई तो गैस कौन सी निकली? हाइड्रोजन। एसिड की रिएक्शन जब मेटल कार्बोनेट से कराई, याद रखना अंडरलाइन करो, कार्बोनेट, कार्बोनेट से कराई तो कौन सी गैस निकली? CO2। लेकिन जब अब हम एसिड की रिएक्शन किसके साथ करा रहे हैं भाई? भाई हम करवा रहे हैं मेटल ऑक्साइड के साथ, तो अब गैस नहीं निकल रही है, अब वाटर निकल रहा है और सॉल्ट निकल रहा है। जैसे एक सिंपल सा एग्जांपल लेते हैं, ठीक है, एसिड ले लो, मान लो भैया HCl, ठीक है, और मेटल ऑक्साइड, मेटल ऑक्साइड मान लो मैंने ले लिया Na2O, क्या ले लिया मैंने? Na2O, क्या नाम है इसका? Sodium oxide. क्या नाम है इसका? Sodium oxide. आपको पता ही है मेटल ऑक्साइड कैसे होता है, आगे मेटल का नाम, पीछे ऑक्सीजन का नाम। टू कहां से आया? ओ का चार्ज, समझ गए होगे, ऐसा रहा होगा जरूर। Na का प्लस, O का माइनस टू, टू इसके नीचे, वन इसके नीचे, ठीक है, तो बन गया मेटल ऑक्साइड। तो इसका नाम क्या पड़ गया? Sodium oxide. चलो, तो फिर वही double displacement, plus minus plus minus, इसका प्लस, इसका माइनस, इसका प्लस, इसका माइनस, ठीक है जी, ठीक। तो हाँ जी, Na का चार्ज होता है प्लस वन, Cl का चार्ज माइनस वन, एक इसके नीचे, इसके नीचे, NaCl। HO क्या बनेगा? H2O। क्या बनेगा? H2O। पता है ना क्यों? चार्ज एक्सचेंज। देख लो, मैं बार बार एक ही बात बोल रहा हूं, charge exchange, charge exchange, charge exchange. Hindi में आवेशों का आदान प्रदान, आवेशों का आदान प्रदान, आवेशों का आदान प्रदान। ये लाइन मैं बार बार इसलिए फोर्स कर रहा हूं आप लोगों को क्योंकि बच्चों कभी भी कोई प्रोडक्ट चार्ज के एक्सचेंज से बनता है। मैंने आपको डिस्प्लेसमेंट भी बताया है, डबल डिस्प्लेसमेंट भी बताया है, तो ये बात ना ध्यान रखना, कहीं बार बार आप कुछ भी उल्टा सीधा। और एक बात और भी ध्यान रखना कि हमेशा प्लस वाला चार्ज आगे रहेगा, माइनस वाला चार्ज पीछे रहेगा। कुछ बच्चे उल्टा पुल्टा कर देते हैं, एक बच्चे ने इसको सी एल एन ए लिख दिया था। अरे भाई सी एल का चार्ज माइनस है तो पीछे रहेगा, एन ए का चार्ज प्लस है तो आगे रहेगा, उल्टा सीधा मत करना, ठीक है। चलो एक एग्जाम्पल और देखना चाहो तो और देख लो, एक और देख लो। जैसे मान लो ये ले लो H two S O four, ठीक है, और क्या ले लो एम जी ओ, ये भी तो मेटल ऑक्साइड है, ये भी तो मेटल ऑक्साइड है, मेटल ऑक्साइड बोले तो मैग्नीशियम ऑक्साइड, ठीक है। तो चलो रिएक्शन करते हैं। हाँ भाई, ये प्लस, ये माइनस, ये प्लस, ये माइनस, ये प्लस, ये माइनस, ये प्लस, ये माइनस, सल्फ्यूरिक एसिड और ये क्या बनेगा भाई? ये बनेगा आपका मैग्नीशियम ऑक्साइड, MgO। सबसे पहले तो यही कराया था मैंने, ठीक है। तो Mg का SO4 थे, तो Mg का चार्ज तो पहले से ही प्लस टू है और SO4 का चार्ज पहले से ही माइनस टू, कट गया, एक इसके नीचे एक इसके नीचे, MgSO4 और H का O से, तो पता ही है H2O, ठीक है। तो देखो सात प्रॉपर्टी हो गई खत्म, ठीक है। तो यही सात प्रॉपर्टी होती है मेटल की। मेटल की कितनी प्रॉपर्टीज होती हैं? सात प्रॉपर्टी होती हैं। तो पहला क्या सीखा हमने? स्वाद में खट्टे होते हैं। दूसरा क्या सीखा हमने? नीले लिटमस को लाल कर देते हैं। तीसरा क्या सीखा हमने? भाई एसिडिक सॉल्यूशन में इलेक्ट्रिसिटी फ्लो हो सकती है, ठीक है, कंडक्ट हो सकती है। चौथा क्या सीखा हमने? कि मेटल के साथ रिएक्शन करके हाइड्रोजन गैस निकालते हैं। पांचवा क्या सीखा? कार, मेटल कार्बोनेट के साथ रिएक्शन करके CO2 gas निकालते हैं, ठीक है। छठा क्या सीखा जल्दी बताओ? छठी प्रॉपर्टी सीखी कि मेटल सॉरी एसिड और बेस सॉल्ट और वाटर बनाते हैं, ठीक है। और सातवीं प्रॉपर्टी क्या सीखी कि एसिड मेटल ऑक्साइड के साथ, एसिड मेटल ऑक्साइड के साथ लवण और जल बनाते हैं, सॉल्ट और वाटर बनाते हैं। यही सीखा हमने। तो बच्चों ये सात प्रॉपर्टी थी आपकी एसिड की। इसी के साथ एसिड हो गया खत्म, लेकिन अभी एक टॉपिक और बाकी है, तो जल्दी से इसे नोट करो, फिर मैं आपको एसिड की कुछ खास प्रॉपर्टीज और भी कराऊंगा, ठीक है। नोट करो इसको जल्दी से, वीडियो पॉज करके इसे नोट करो, फिर मैं आपको एसिड का एक नया कैरेक्टर पढ़ाता हूं, ठीक है। चलिए तो शुरू करते हैं, ठीक है। हम्म, शुरू करते हैं बच्चों। अच्छा बच्चों, अब एक देखो, एक बात बताता हूं मैं आपको। एक परिवार को लेते हैं, मान लीजिए एक परिवार है, ठीक है, एक परिवार है। एक परिवार के पहले यहां पे दो सदस्य थे, ठीक है। अब इन दो सदस्य से तीन सदस्य और रहे, ठीक है। इन तीन सदस्यों से तीन तीन सदस्य और रहे, ठीक है, तीन तीन सदस्य और रहे।
ठीक है जी, तीन तीन सदस्य और रहे। इस तरीके से और भी और भी बहुत सारे होंगे, लेकिन अभी यहीं तक समझ लेते हैं। अच्छा, अब, अब एक बात बताओ कि भाई जितने ये सदस्य रहेंगे इनके नाम भी भाई अलग अलग हो सकते हैं, इनका ए, इनका बी, इनका सी, इनका डी, इनका ई है भाई, इस तरह एफ जी एच, ठीक है, H I J K L M N, इस तरीके से भाई क्या होगा, इनके अपने अपने अलग अलग नाम रहेंगे। लेकिन जब इन्हें एक सिंगल यूनिट में बताना होगा तो क्या बताएँगे कि जो भी इनकी फैमिली का सरनेम होगा। जैसे मान लो इनके फैमिली का सरनेम मान लो क्या है भाई, भाई जैसे मान लो क्या भाई कुमार है ये, ठीक है, तो इनको बोला जाएगा कुमार्स, इनको क्या बोला जाएगा कुमार्स, एक ही कि हाँ भाई कुमार्स की फैमिली नहीं आई, ठीक है, चाहे इनके घर के अंदर से एक ही मेंबर आए किसी पार्टी में, लेकिन कहते हैं कुमार्स की फैमिली नहीं आई, इस तरीके से बोलते हैं ना। तो रीजन क्या भाई, अब जो जिसने बुलाया है इस बात की गारंटी नहीं है कि वो सबका नाम जानता होगा, लेकिन उसको ये पता है कि कुमार्स की फैमिली में ये सारे मेंबर एंटर हैं, सही बात है। तो हमने क्या देखा कि एक ऐसा नाम जो सारी के सारे ग्रुप को रिप्रेजेंट करता है, सारे के सारे ग्रुप को रिप्रेजेंट करता है, तो यही सारी चीजें अब हमें सीखनी है। क्या कहना चाहता हूँ मैं इससे, इससे मैं ये कहना चाहता हूँ कि भाई एक बात बताओ, HCl भी एक एसिड है, H2SO4 भी एक एसिड है, ठीक है, और आपका भाई HNO3 भी एक एसिड है, CH3COOH ये भी एक एसिड है, ठीक है। तो ये सारे बहुत सारे ये जितने भी हम नाम लिए मैंने, NH4Cl ये भी एक एसिडिक बेस है, वो सॉल्यूशन है, ठीक है। तो भाई एक बात बताओ, जब ये सारे के सारे एसिड हैं तो भाई हम जैसे ही एसिड बोलते हैं तो हमारे माइंड में ये सातों की सातों प्रॉपर्टी खुल जाएँगी। जैसे हम किसी भी एसिड का नाम लेंगे ये सातों की सातों प्रॉपर्टी खुल जाएँगी। क्या आप ऐसे बोल सकते हो कि किसी पर्टिकुलर एसिड के लिए अलग प्रॉपर्टी है? नहीं बोल सकते। क्यों? क्योंकि मैंने आपको प्रॉपर्टी किसकी लिखवाई है, एसिड की। और एसिड की प्रॉपर्टी का मतलब यह है कि जब जब आप लोग एसिड का नाम लोगे तब तब वो सातों की सातों प्रॉपर्टी उस पर अप्लाई करेगी। मतलब मैं जब जब कुमार्स बोलूँगा तो इनके घर के हर मेंबर इसमें क्या करेंगे भाई, अपने आप इंक्लूड हो जाएँगे। तो बस इस तरीके से ही जब जब मैं एसिड का नाम लूँगा, जब जब मैं किसका नाम लूँगा, एसिड का, तो सारे के सारे एसिड इसके अंदर आ जाएँगे, ठीक है। कि हाँ भाई एसिड बोला तो एसिड का मतलब HCl भी है, H2SO4 भी है, HNO3 भी है, ठीक है। तो अब बात क्या है, समझाना क्या चाहते हैं, तो समझाना क्या चाहते हैं, टॉपिक का नाम समझो पहले, सभी अम्लों में क्या समान है, सभी अम्लों में क्या समान है।
क्या समान है? What do all acids, what do all acids have in common, have in common. हाँ भाई, सभी एसिड्स में क्या कॉमन है? सही बात है। अब भाई H2SO4 है उसे भी एसिड बोल रहे हैं, HCl है उसे भी एसिड बोल रहे हैं, HNO3 है उसे भी एसिड बोल रहे हैं, एथनोइक एसिड है उसे भी एसिड बोल रहे हैं। हम सबको एसिड बोल रहे हैं, नाम भले ही सबका अलग अलग है लेकिन सबको हम एसिड बोल रहे हैं। तो क्यों बोल रहे हैं भाई? कोई तो रीजन होगा। सबके सब एक ही फैमिली से आ रहे हैं। कौन सी फैमिली से? एसिड फैमिली से। और जब भी हम नाम ले रहे हैं तो तुरंत पता चल रहा है कि हाँ भाई ये बंदा एसिड है। अच्छा, अब एसिड होने के लिए क्या चीज जरूरी होनी चाहिए? सबसे पहली बात, अगर मैं कहता हूं कि भाई ये बंदा एसिड है, या ये जो प्रोडक्ट है एसिड है, या ये जो सामान है वो एसिड है, मैं ऐसे बोल रहा हूं, तो इसके लिए क्या चीज सेम होनी चाहिए? तो जरा सुनिए भाई, एसिड होने की पहली शर्त, एसिड होने की पहली शर्त कि जितने भी एसिड होते हैं, जितने भी अम्ल होते हैं, उन सब के अंदर H प्लस आयन होता है। H प्लस आयन होता है। आयन आप सभी को पता है, आपने एट्थ में नाइन्थ में दोनों क्लासों में पढ़ा है कि आयन क्या होते हैं। ठीक है भाई, नहीं पता मैं दोबारा बता देता हूं। आयन का मतलब होता है चार्जेस। क्या होते हैं? चार्जेस। किस तरह के चार्जेस? H प्लस आयन मतलब प्लस के चार्जेस। हाइड्रोजन का प्लस चार्ज हर जगह पाया जाता है। किसमें? एसिड में। कि अगर एसिड के अंदर हाइड्रोजन वाला प्लस चार्ज अगर है तो इसका मतलब क्या है भाई, वो एक एसिड है। ठीक है, मतलब आप बस ये बोलेंगे कि अगर हाइड्रोजन है किसमें, एसिड में, तो इसका मतलब भाई वो अपनी एसिडिक बिहेवियर पक्का शो करेगा ही करेगा। ठीक है, अभी इसके एक्सेप्शन के बारे में बात करेंगे, लेकिन अभी फिलहाल ये सुन लो। ठीक है, कि जितने भी एसिड होते हैं, अगर आपसे पूछ लिया जाए कि जितने भी एसिड होते हैं उनमें कॉमन क्या होता है, तो आपका एग्जैक्ट आंसर क्या होना चाहिए कि भाई उसमें कॉमन H प्लस आयन होता है, क्योंकि H प्लस आयन से ही पता चलता है कि वो एसिड है या नहीं है। ठीक है, चलिए अब, अब बात करते हैं स्ट्रॉन्ग एसिड की और वीक एसिड की, प्रबल अम्ल की और दुर्बल अम्ल की, और दुर्बल अम्ल की। ठीक है, प्रबल अम्ल, दुर्बल, वीक एसिड। अब जरा ध्यान से सुनना। हाँ जी, किसी एसिड को हम स्ट्रांग बोलेंगे और किसी एसिड को हम वीक बोलेंगे, ऐसा भेदभाव क्यों? क्योंकि भैया अभी तो आप बोल रहे थे कि भाई हर एसिड एक ही बिरादरी का है, एक ही उसका है, एक ही सेम कैटेगरी का है, और एसिड उसे कहेंगे जिसमें H प्लस आयन होगा। तो यहाँ पे स्ट्रांग और वीक का क्या फैसला? तो स्ट्रांग और वीक का फैसला ऐसे करते हैं। कैसे? कि बच्चों जब किसी स्ट्रांग एसिड को पानी में डिसॉल्व करते वक्त H प्लस आयन ज्यादा से ज्यादा अमाउंट में निकले, H प्लस आयन ज्यादा से ज्यादा अमाउंट में निकले तो उसको हम कहते हैं स्ट्रॉन्ग एसिड। और जब किसी एसिड को पानी में डिसॉल्व करने पर H प्लस आयन कम से कम निकले, किसमें निकले, कम से कम निकले, तो उसे हम वीक एसिड या दुर्बल अम्ल कहते हैं। कहने का दूसरा मतलब, कहने का दूसरा मतलब यह है कि स्ट्रॉन्ग एसिड वो है जिसमें H प्लस आयन का अमाउंट ज्यादा है और दुर्बल अम्ल वो है जिसमें H प्लस आयन का अमाउंट कम है। सीधी बात, अमीर और गरीब, अमीर किसे बोलोगे? जिसके पास पैसे ज्यादा है, गरीब किसे बोलोगे? जिसके पास पैसे कम है। तो बस बात खत्म। स्ट्रॉन्ग एसिड क्या? जिसके पास H प्लस आयन ज्यादा, वीक एसिड क्या? जिसके पास H प्लस आयन कम। पल्ले पड़ गई बात। चलो फटाफट नोट करो, फटाफट नोट करो, फिर लिखो, फिर एक डायलॉग लिखो। चलो हाँ जी, लिखो जरा, लिखो। हाँ जी, लिखेंगे सभी अम्लों में, सभी अम्लों में हाइड्रोजन आयन होते हैं, सभी अम्लों में हाइड्रोजन आयन होते हैं। जब उन्हें जल में विलय किया जाता है, जब उन्हें जल में विलय किया जाता है तो वह हाइड्रोजन आयन यानी H प्लस आयन, जब उन्हें जल में विलय किया जाता है तब वह हाइड्रोजन आयन H प्लस आयन उत्पन्न करते हैं, H प्लस आयन उत्पन्न करते हैं। इंग्लिश वाले लिखेंगे all acids have H plus ion, H plus ion which produce, which produce it, which produce it after, after dissolved in water, after dissolved in water, ठीक है जी, dissolve in water, ठीक है, ठीक। चलिए अब देखो, यहां तक तो आपने सीख लिया, यहां तक तो आपने सीख लिया, ठीक। अच्छा, अब मैं जो बताना बताने जा रहा हूं वो पहले आप ध्यान से सुनो, ठीक है।
ये क्वेश्चन मेरे अपने टाइम का है। मेरा अपने टाइम का मतलब क्या कि क्वेश्चन तो पहले से एनसीईआरटी में दिया हुआ है, लेकिन हम लोगों को भाई इतनी ज्यादा उस टाइम पे फैसिलिटी नहीं थी, साइंस की इतने ज्यादा कोचिंग नहीं होते थे, तो हमारे स्कूल के टीचर्स ही हमें पढ़ाते थे और काफी अच्छा पढ़ाते थे, ठीक है। तो हम लोगों ने भाई जब वो एनसीईआरटी बुक पढ़ी और साथ में हमारे टीचर्स ने भी हमें हेल्प करके पढ़ाया, तो दिमाग में एक क्वेश्चन भी उठा और वो देखा बाद में कि वो क्वेश्चन पहले से ही बुक में था, एनसीईआरटी में पहले से ही है। क्या है क्वेश्चन? ये है कि क्या हर H plus ion acidic behaviour दिखाएगा? क्या सारे के सारे H plus ion हर ये आपको एसिडिक बिहेवियर ही दिखाएंगे? तो भाई मोस्टली बच्चों का आंसर हो जाता है यहां पर हाँ, कि भाई हमें तो सर ने ये पढ़ाया है कि H plus अगर आयन दिख जाए तो वो एसिड होगा। तो मैं आपसे पूछता हूं, क्या ये भी एसिड है? क्या ये भी एसिड है H2O? नहीं भाई, ये एसिड नहीं है, क्योंकि H2O में भी H plus ion है, H2O में भी क्या है, H plus ion है। लेकिन क्या इसका मतलब ये है कि वो एक एसिड बन जाएगा? तो भाई वो एसिड नहीं बनेगा। इसका मतलब ये है कि वो एसिड नहीं बनेगा। मेरी बात को ध्यान से सुनना, H सिर्फ और सिर्फ H plus ion के होने से अगर मैं किसी को एसिड कह रहा हूं, किसी को अम्ल कह रहा हूं, तो वो मेरी सबसे बड़ी गलती है। समझ रहे हो मेरी बात? पहले क्या है मैं समझा दूं कि भाई अगर मैं कहता हूं कि H plus ion होना, किसी में H plus ion होना एसिड है, तो भाई वो इंसान बहुत बड़ा झूठ बोल रहा है आपके साथ, ठीक है, या उसे खुद ही इस बात की नॉलेज नहीं है, ठीक है। तो क्या चक्कर है, तो आओ शुरू करते हैं, ठीक है। हाँ जी, तो शुरू करते हैं, ध्यान से देखना। हाँ जी बच्चों, तो कहाँ थे हम? हाँ, तो मैंने बताया था आपको कि भाई H plus ion होना ही एसिड की पहचान नहीं है। तो क्या पहचान है सर, बता दो जल्दी से। तो लो जी, आपके सर रेडी हैं। देखो बच्चों, एक बात ध्यान रखना, आप एक बात ध्यान रखना, क्या ध्यान रखना कि हमें इसके अंदर एक, एक छोटी सी बात को ध्यान रखना है कि वाटर में भी H plus ion होता है, होता है या नहीं होता? जल्दी बता दो, होता है ना? अच्छा ठीक है, वाटर में भी H plus ion होता है। तो एक सिंपल सा एग्जांपल लेते हैं। चलो अब मुझे एक बात बताओ, ये कौन है? HCl। ये कौन है? HCl। अच्छा, अब इसके अंदर दो पार्ट्स होंगे, कौन कौन से पार्ट होंगे? एक तो H plus ion होगा ही और साथ में अपना क्लोरीन भाई साहब, ठीक है, यही होगा। अच्छा, अगर मैं इसके H plus ion की बात करता हूं बच्चों, तो कहते हैं कि H plus ion होने से ये एसिडिक है, लेकिन मैं कहता हूं नहीं भाई, ये गलत बात है। H plus ion होने से कोई चीज एसिडिक नहीं है। हाँ, बस हम ये कह सकते हैं कि सारे एसिड में H plus ion होता है। हम क्या कह सकते हैं कि सारे एसिड में H plus ion होता है, हम ये कह सकते हैं, लेकिन हम ये नहीं कह सकते कि H plus ion होने से वो एसिड है। यहां तक की बात समझ में आ गई? चलो अच्छा, अब मुझे एक सिंपल सी बात बताना, आप सभी एक सिंपल सी बात बताना क्या आपने आज तक कोई भी एक ऐसा एसिड देखा है, कोई भी एक ऐसा एसिड जो सॉलिड फॉर्म में हो? चलो बताओ मुझे। देखो नींबू, तो नींबू का रस खट्टा होता है, ठीक है। आप देखते चलना, मैं आपको एग्जांपल दूँगा अभी। कोई भी आप ना बिना लिक्विड के आप काम ही नहीं कर पाओगे, देखते चलना। हाँ जी, सबसे पहली बात, नींबू खट्टा होता है तो नींबू का रस खट्टा होता है, तो लिक्विड में होता है रस। चलो अगला, अब कहोगे नहीं सर इमली, तो नहीं भाई, इमली जब आप अपने जीभ पर रखते हो तो आपकी जीभ पे लार होता है, ठीक है, सलाइवा होता है, जिसकी वजह से वो आपको खट्टा लगता है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ, वाटर लेवल आपका वहाँ पर था, ठीक है, तो वो अपने आप किसमें बदल गया, लिक्विड में बदल गया। आप कोई खट्टी मीठी टॉफी खाते हो तो वो खट्टी आपको तब लगती है जब आपके मुँह में लार बनती है, सही बात है। तो इसका मतलब क्या हुआ, आपकी लार के साथ वो मिला और वो लिक्विड में बन गया, ठीक है। और कोई भी चीज ले लो, कच्चे आम तो खट्टे होते हैं, तो बच्चों कच्चे आम के अंदर ना उसका रस खट्टा होता है, तब जाके आपको खट्टा लगता है, समझ रहे हो। टमाटर अगर आपको खट्टा लगता है तो कब, जब आप, आप टमाटर को ऊपर से आप चाट लो तो क्या खट्टा लगेगा? नहीं। लेकिन जब आप टमाटर को अंदर से काटोगे, जब टमाटर को आप अंदर से काटोगे तब आपको वो खट्टा लगेगा, इसका मतलब उसका रस खट्टा है। तो आप किसी भी प्रकार का रस देख लो, किसी प्रकार का जूस देख लो जो खट्टा होगा, ठीक है, तो वो सारे के सारे क्या है, लिक्विड फॉर्म में। इसका मतलब हम ये कहेंगे कि बच्चों जितने भी एसिड होते हैं वो बच्चों लिक्विड फॉर्म में होते हैं। कौन से फॉर्म में होते हैं? लिक्विड, तरल अवस्था में होते हैं। मतलब अगर एसिड लिक्विड में नहीं है, तरल अवस्था में नहीं है, तो इसका मतलब वो अपना एसिडिक बिहेवियर नहीं दिखाएगा। क्यों? क्योंकि आज तक कोई भी एसिड किसमें नहीं होता, आज तक कोई भी एसिड ना ही सॉलिड फॉर्म में है ना ही गैस फॉर्म में है। वो जब भी होगा किसमें होगा, लिक्विड फॉर्म में होगा। इसका मैं आपको बाकायदा एक प्रैक्टिकल करके दिखाऊँगा कि हाँ भाई किस प्रकार वाटर होना जरूरी है एसिड में, ठीक है। तो देखो, हाँ जी, तो H plus ion तो सब में ही होता है, लेकिन एसिडिक बिहेवियर कैसे दिखाता है, किसकी वजह से, लिक्विड की वजह से। तो लिक्विड क्या है, वाटर है। लिक्विड क्या है, वाटर है। तो H plus ion plus में वाटर क्या बन जाएगा, H3O plus, और इसे कहा जाता है हाइड्रोनियम आयन। कौन सा आयन, हाइड्रोनियम आयन। तो अगर अब आपसे कोई पूछे कि हाँ जी जल्दी से बताओ कि किसी भी एसिड का एसिडिक बिहेवियर कौन से आयन की वजह से होता है, तो आंसर है हाइड्रोनियम आयन। पहले ध्यान से सुनना मैंने बोला क्या है। अगर आपसे कोई पूछे कि एसिडिक बिहेवियर कौन से आयन से होता है, अम्लीय प्रकृति कौन से आयन से होता है, तो आंसर है हाइड्रोनियम आयन। और अगर आपसे कोई कहता है कि सभी एसिड में कौन सा आयन कॉमन होता है, तो आंसर है H plus ion. अगर कॉमन पूछ ले तो ये पूछना, ये, ये वाला आयन बताना है, और बिहेवियर पूछ ले बिहेवियर पूछ ले, ठीक है, व्यवहार या प्रकृति पूछ ले, प्रकृति पूछ ले तो कौन सा आयन होता है? H3O+। कौन सा आयन होता है? H3O+। ठीक है, तो चलिए नोट कर लीजिए, इसके बारे में नेक्स्ट क्लास में लिखवाया जाएगा और साथ ही आपको एक प्रैक्टिकल भी कराया जाएगा कि कैसे सारे एसिड लिक्विड में काम करते हैं। ठीक है, तो फटाफट इसको नोट कीजिए, फिर हम नेक्स्ट क्लास में इसको कवर कर लेंगे। तो वीडियो पॉज करके नोट कर लीजिएगा, ठीक है, और अगली क्लास में हम लोग इसको आगे बड़े डिटेल में पढ़ेंगे और बड़ा इंटरेस्टिंग होता चला जा रहा है ये चैप्टर, आप देख रहे हो, ठीक है। और आज मैं सस्पेंस छोड़ रहा हूं, थोड़ा पता लगाओ आप लोग भी, क्योंकि काफी सारी चीजें मैंने आपको बता दी हैं, ठीक है। थोड़ा पता लगाओ आखिरकार क्यों नहीं होता, इसके बारे में पता लगाओ, ठीक है, ताकि मैं नेक्स्ट क्लास तक जब आपको ये बताऊं तो आपको एक एक चीज क्रिस्टल क्लियर हो, एक एक चीज आपके दिमाग में बस जाए, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।